नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं sk verma और आज की वीडियो में हम बात करेंगे Class 10th के लिए गणित विषय के बारे में। और आज हम आठवीं प्रश्नावली के अंदर 8.2 का पार्ट नंबर 4 करेंगे। देखिए, हमने तीन पार्ट्स पहले कर लिए थे, उनके अंदर एक के अंदर हमने ये बेसिक सारणी बनाना आपको सिखा दिया था। उसके बाद में हमने दो आगे की वीडियो के अंदर हमने पार्ट वन के अंदर सारणी बनाना सीखा था, टू और थ्री के अंदर आगे के सवाल किए थे। आज पार्ट वन नंबर फोर के अंदर हम करने वाले हैं आठ पॉइंट दो प्रश्नावली का क्वेश्चन नंबर थ्री। और यह आपके राजस्थान बोर्ड की जो बुक है उसके अंदर पेज नंबर दो सौ छः पर दिया हुआ है। तो जिनके पास बुक है ओपन कर लीजिए, और बुक नहीं है मैं प्रश्न लिखा देता हूँ क्या है। एक अच्छा प्रश्न है और कंपटीशन में भी ये काफ़ी आता है। यदि tan A plus B, tan A plus B बराबर रूट तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटा रूट तीन ये दिया हुआ है, जीरो डिग्री से बड़ा है ए और ए प्लस बी और छोटा है और बराबर है नब्बे डिग्री से, ए ग्रेटर देन बी है तो ए और बी का, ए और बी का मान ज्ञात करना है। मान ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात कीजिए। तो ये आपके पास प्रश्न है। तो सॉल्यूशन देखिए क्या है, कैसे करना है। अपने को देखो दिया हुआ है टेन ए प्लस बी का मान रूट तीन दिया हुआ है, tan A plus B root तीन दिया हुआ, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ टेन साठ का मान, क्योंकि सारणी में देखो टेन को देखो ये रहा टेन और ये साठ को देखो तो टेन साठ का मान रूट तीन है, रूट तीन है। और दूसरा दिया हुआ है टेन, ये दिया हुआ है, इसको थोड़ा सॉल्व करो एक तरीके से, टेन टेन को कैंसिल कर दें तो ए प्लस बी का मान कितना आ जाएगा साठ। हालांकि कैंसिल नहीं करना आपने, पर बताया थोड़ा सा आपको मैंने। दूसरा क्या दिया हुआ देखिए, tan A minus B, tan A minus B दिया हुआ है कितना, ये दिया हुआ है आपको एक बटा रूट तीन, एक बटा रूट तीन। तो टेन ए माइनस बी एक बटा रूट तीन, एक बटा रूट तीन देखिए यहाँ ही टेन के फॉर्मेट में ये टेन दिया हुआ है, देखिए ये रहा, और ये रूट तीन है और इसके सीध में कितना दिया हुआ है ये रहा एक बटा रूट तीन। ये टेन किसका मान दिया हुआ है, टेन तीस का, टेन तीस का, टेन तीस का। तो यहाँ भी ये कीजिए, ये एक तरीके से टेन टेन कैंसिल हो गया, ए माइनस बी बराबर कितना आ गया तीस डिग्री। समीकरण नंबर दो। तो दो समीकरण बन गई, पहली समीकरण ये रही, दूसरी ये रही, दोनों समीकरणों को जोड़ देते हैं, समीकरण एक प्लस समीकरण दो जोड़ देते हैं। ए प्लस बी बराबर कितना दिया हुआ है, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, और ए माइनस बी कितना दिया हुआ है, ए माइनस बी दिया हुआ है तीस डिग्री। तो बी से बी कैंसिल कर दें, ए और ए कितने हो गए दो ए बराबर नब्बे डिग्री। ए की वैल्यू कितनी आएगी नब्बे बटा में दो कितना पैंतालीस डिग्री। ए का मान कितना गया पैंतालीस डिग्री। और बी का मान निकालें, बी का मान निकालें, A plus B, A plus B दिया हुआ है साठ डिग्री, साठ डिग्री। ए का मान कितना है पैंतालीस प्लस बी बराबर साठ डिग्री। तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी साठ माइनस पैंतालीस कितना आ जाएगा पंद्रह डिग्री। तो फाइनल ए का मान कितना आ गया, ए का मान आ गया पैंतालीस डिग्री और बी का मान कितना आ गया पंद्रह डिग्री। ए का पैंतालीस डिग्री और बी का पंद्रह डिग्री, कौन ए कौन बी, तो यही आंसर है। ओके, तो ये सवाल हो गया आपका तीसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार है, बताइए, बताइए कि निम्नलिखित, निम्नलिखित, बताइए कि निम्नलिखित में कौन कौन, निम्नलिखित में कौन कौन सत्य हैं, सत्य हैं या असत्य है, कारण सहित, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि करें, उत्तर की पुष्टि कीजिए। तो कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि करनी है। इसमें पहला सवाल दिया हुआ है sine A plus B, sine A plus B बराबर sine A plus sine B, आपको इसको प्रूव करना है। देखिए दो तरीके हैं, पहला तरीका, हालांकि ये तरीका मत करना पर मैं आपको बता रहा हूँ, normally sine A plus B का सूत्र ये होता है, sine A cos B plus cos A sine B. तो साइन ए प्लस बी का ये सूत्र होता है, तो यहाँ पर साइन ए प्लस बी का ये सूत्र दे रखा है, ये तो गलत होगा, तो ऐसा तो पता लग गया। लेकिन फिलहाल आपको दसवीं में नहीं करना, ये इलेवेंथ में इस तरह से कर सकते हो आप। ये करोगे, इसका आंसर इस तरह से करोगे, आप ए का मान साठ मान लो, बी का मान तीस डिग्री मान लो, मान लेते हैं माना, ठीक है। अब देखिए साइन इधर वाला, इस वाले को देखें, साइन ए प्लस बी, मतलब इसको मैं लिख दूं साइन ए का मान साठ प्लस बी का मान तीस, तो साइन कितना आ गया नब्बे, और साइन नब्बे का मान एक होता है, ये रहा सारणी में देखिए, साइन नब्बे का मान, साइन नब्बे का मान कितना होता है एक होता है।
ठीक है जी। तो साइन नब्बे का मान एक, तो ये तो हमारा एक तरीके से एल एच एस हो गया, ये इधर वाला पार्ट हो गया, इधर वाला पार्ट मतलब ये हो गया हमारा एल एच एस। अब हम दूसरा आर एच एस करें, आर एच एस, तो आर एच एस क्या दिया हुआ है, sine A plus sine A plus sine B दिया हुआ है, तो इसको सॉल्व करें। साइन ए का मान कितना साठ मान है, बी का मान कितना मान है तीस मान है, मान पुट कर लो। साइन साइन साठ और ये रहा इसका साइन साठ का मान और साइन तीस का मान। सारणी देखिए, सारणी को यहाँ ले आते हैं आपको पास, ये लो, हाँ जी, यहाँ पर मान देखिए साइन साठ को देखिए, साइन ये रहा और ये रहा साठ, तो साइन साठ का मान ये रहा अंडरूट तीन बटा दो, अंडरूट तीन बटा दो। आपको नहीं दिखाई दे रहा तो इसको बढ़ा लेना, आप देख लेना। साइन तीस का मान देखिए, साइन तीस का मान ये रहा एक बटा दो, तो ये कितना आ जाएगा अंडरूट तीन प्लस वन बटा में दो, तो ये और ये एक क्या बराबर है, L H S not equal R H S, बराबर नहीं है, तो ये क्या सत्य है, नहीं जी, असत्य है। तो यही करना था अपने को, असत्य है। ठीक है जी, पहला हो गया चौथे का पहला, फोर्थ क्वेश्चन का दूसरा पार्ट देखिए। थीटा में वृद्धि करने पर, थीटा में वृद्धि करने पर या इसने लिखा हुआ है वृद्धि होने के साथ, होने के साथ साइन थीटा, साइन थीटा के मान में, मान में भी वृद्धि होती है। तो अब आप देखिए आपके सामने एक सारणी है, ये देखिए इसको गौर से, इस सारणी को देखिए, इस सारणी में देखिए ये कह रहा है कि थीटा में वृद्धि हो, थीटा में वृद्धि हो, तो देखो थीटा में वृद्धि हो रहा है जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, थीटा में वृद्धि हो रही है, तो साइन थीटा के मान में वृद्धि हो रही है, चेक करते हैं, ये साइन थीटा है तो इसका मान जीरो है, फिर आधा हो गया, फिर एक बटा रूट दो हो गया, फिर रूट तीन बटा दो हो गया, फिर एक हो गया, तो ये मान में वृद्धि हो रही है। आप एक बार फिर देखिए, जीरो, जीरो से बड़ा है एक बटा दो, ठीक है, क्या एक बटा दो से बड़ा है एक बटा रूट दो, तो ये देखो एक बटा रूट दो, एक पॉइंट सात तीन दो इसका मान होता है। ये लगभग आपको बता देता हूँ क्योंकि ये बढ़ता ही जा रहा है, ये बढ़ बड़ा ही है इसका मान। और ये नेक्स्ट वाला अंडरूट तीन बटा में दो है, तो ये एक पॉइंट सात अंडरूट दो का मान एक पॉइंट चार एक चार होता है, ध्यान रखना एक पॉइंट चार एक चार होता है। अंडरूट तीन का मान एक पॉइंट सात तीन दो होता है, इसके बटा में दो है, और इससे बड़ा फिर बढ़ गया एक हो गया। तो फाइनली ये बता देता हूँ कि ये बढ़ बढ़ रहा है, जीरो से बड़ा है एक बटा दो, एक बटा दो से बड़ा है एक बटा अंडरूट दो, एक बटा अंडरूट दो से बड़ा है अंडरूट तीन बटा दो, और इससे बड़ा एक है, तो साइन का मान बढ़ रहा है, तो थीटा का मान बढ़ रहा है तो साइन थीटा का मान भी बढ़ रहा है, तो ये सत्य है, सत्य है।
अब देखो इसके अपोजिट सवाल दिया हुआ है, चौथे का क्वेश्चन फोर्थ का तीसरा, ये दिया हुआ है थीटा में वृद्धि, थीटा में वृद्धि के साथ या थीटा में वृद्धि होने के साथ, होने के साथ, थीटा में वृद्धि होने के साथ कोस थीटा के मान में भी, मान में भी वृद्धि होती है, कोस थीटा के मान में वृद्धि होती है। देखिए इसका सॉल्यूशन देखिए, पिछली सारणी को वापस उठाते हैं, देखिए हाँ जी, अब ये सारणी, अब इसके अंदर देखिए ये साइन का मान तो बढ़ रहा है, साइन का मान तो बढ़ रहा है क्योंकि थीटा बढ़ रहा है, ये रहो थीटा बढ़ रहा है जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे, तो साइन का मान बढ़ रहा है लेकिन कोस का मान तो घट रहा है। देखो सबसे बड़ा एक है, ये रहा सबसे बड़ा एक है, एक से छोटा है कौन अंडर रूट तीन बटा दो, उससे छोटा है कौन एक बटा अंडर रूट दो, उससे छोटा है एक बटा दो और उससे छोटा है जीरो, तो ये मान तो घट रहा है कोस का, लेकिन ये कह रहा है कोस के मान में वृद्धि होती है, तो ये क्या दिया हुआ है असत्य। तो अगर देखो ध्यान रखिएगा, साइन के मान में वृद्धि होती है सही है, लेकिन कोस के मान में क्या होती है कमी होती है, तो यहाँ वृद्धि दे रखा है तो ये गलत है। चलिए ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ का थर्ड हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फोर्थ, थीटा के सभी, सभी मानों के लिए, सभी मानों के लिए, थीटा के सभी मानों के लिए या सभी मानों पर, पर साइन थीटा बराबर हो, होता है कोस थीटा के, ये दिया हुआ है। कह रहा है कि थीटा के सभी मानों के लिए साइन थीटा और कोस थीटा बराबर होता है, तो नहीं होता। सारणी में एक बार फिर दिखा देते हैं आपको, ये लो जी सारणी देखिए, ये कह रहा है कि साइन थीटा के सभी मानों के लिए, थीटा के सभी मानों के लिए साइन थीटा कोस थीटा बराबर होता है, तो सिर्फ इस पैंतालीस के लिए, सिर्फ पैंतालीस के लिए साइन थीटा कोस थीटा बराबर होता है। साइन थीटा कोस थीटा क्योंकि एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो, ये पैंतालीस पर होता है, बाकियों पर बराबर नहीं है। जीरो पर देखो ये जीरो है तो ये एक है, तीस पर देखो ये एक बटा दो है तो ये अंडर रूट तीन बटा दो है, नब्बे पर देखो ये एक है ये जीरो है, साठ पर देखो ये अंडर रूट तीन बटा दो ये एक बटा दो है, सिर्फ इस पर बराबर है, पैंतालीस पर बराबर है ओनली एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो। तो सभी मानों के लिए, थीटा के सभी मानों के लिए साइन थीटा कोस थीटा बराबर है, नहीं है जी, असत्य है, असत्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कह रहा है कि ए बराबर जीरो डिग्री पर कोट ए परिभाषित, परिभाषित नहीं है, नहीं है, परिभाषित, एक सेकंड यार, परिभाषित नहीं है। तो चेक करते हैं, वापस सारणी को लेकर आते हैं। चलिए सारणी को लेकर आते हैं, देखिए हाँ अब दो पेजों में सारणी होगी, थोड़ा सा देख लेना। हाँ ए बराबर जीरो डिग्री पर, ए बराबर जीरो डिग्री पर कोट ए परिभाषित नहीं है, तो कोट को देखो पहले, कोट ये रहा, ये रहा कोट, तो ए बराबर जीरो डिग्री, जीरो डिग्री पर देखो कोट का जीरो डिग्री कोट पर परिभाषित नहीं, तो बिल्कुल सही है जी। कोट, ये कोट दिख रहा है आपको, ये रहा कोट, और ये कोट जो है ये परिभाषित नहीं है किस पर, जीरो डिग्री पर, ठीक है जी। तो ए बराबर जीरो डिग्री पर कोट ए परिभाषित नहीं है, नहीं है जी, तो सही कह रहा है, सत्य है ये, सत्य, ओके, ट्रू, सत्य जी, ओके। तो ये आपकी प्रश्नावली कंप्लीट हो जाती है। क्वेश्चन नंबर ये फोर्थ का था, फिफ्थ, फोर्थ का फिफ्थ था। तो ये आज हमने कंप्लीट कर ली कौन सी प्रश्नावली, प्रश्नावली 8.2। ये प्रश्नावली कंप्लीट हुई है चार पार्ट में। पार्ट वन में हमने सारणी सीखी थी, पार्ट टू के अंदर आगे के सवाल, थ्री में और आगे के सवाल, और आज लास्ट पार्ट फोर में इसको एंड कर लिया। आज पार्ट फोर ही था ना, पिछले में थोड़ा सा गलत बोल दिया था पार्ट के बारे में, पार्ट थ्री करवाई थी, पार्ट टू बोल दिया था, आज है पार्ट फोर। ओके जी, तो चलिए आज की वीडियो थी Class 10th के लिए, मैथ सब्जेक्ट के लिए। आठवीं प्रश्नावली में हमने 8.2 को आज कंप्लीट किया, चार पार्ट में ये प्रश्नावली हुई और ये बेसिक पार्ट वन में हमने इस सारणी को बनाना सीखा था। तो चार पार्ट की प्रश्नावली है, फटाफट कर लीजिए, बोर्ड में काफ़ी काम की प्रश्नावली है। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताएं, और अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। बेल आइकन दबाने से आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट एक अन्य वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।